किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि अनुभव का निर्माण नहीं हो सकता, इसे समय देकर ही पाया जा सकता है। इसीलिए दूसरों के अनुभव से सीखें, स्वयं के अनुभवों से सीखने के लिए ज़िंदगी कम पड़ जाएगी। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. स्वागत करता हूं आप सभी का। अपनी जो कक्षा 12 की आरोह है भाग 2 पुस्तक चल रही थी, उसके अंदर आज हम पढ़ेंगे धर्मवीर भारती साहब को 13वां अध्याय। इससे पहले की क्लासेज आपको देखने तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, वहाँ पर मैं सवाल वगैरह सूचना वगैरह डालता रहता हूँ। Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से अपना टेलीग्राम चैनल है, जिस पर 5150 के तकरीबन, इससे अधिक भी हो सकते हैं जब आप ज्वाइन करो, इतने लोग जुड़े हुए हैं तो वही चैनल आप ज्वाइन कीजिएगा। चलिए साहब प्रारंभ करते हैं। धर्मवीर भारती साहब का परिचय देखते हैं। पहले 1926 में जन्म होता है। जन्म होता है भारती साहब का 1926 में इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश के अंदर। प्रमुख रचनाओं की बात करें तो धर्मवीर भारती की रचनाएं अक्सर पूछी जाती रही है। प्रमुख रचनाओं में बात करें, पहले सबसे पहले देखेंगे कहाँ कविता संग्रह, तो कनुप्रिया, सात गीत वर्ष, ठंडा लोहा, ये सभी क्या हैं? कविता संग्रह इनके। कनुप्रिया, सात गीत वर्ष, ठंडा लोहा। कहानी संग्रहों में बात करें तो बंद गली का आखिरी मकान, ये इनका कहानी संग्रह है। बंद गली का आखिरी मकान कहानी संग्रह। सूरज का सातवां घोड़ा और गुनाहों का देवता, ये उपन्यास है इनके। तो सूरज का सातवां घोड़ा और गुनाहों का देवता बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है, ध्यान में रखिएगा। सूरज का सातवां घोड़ा और गुनाहों का देवता उपन्यास विधा है इनकी। अंधा युग, ये गीति नाट्य है एक इनका। पश्यंती, कहनी अनकहनी, मानव मूल्य और साहित्य, ठेले पर हिमालय, ये निबंध संग्रह है। ठेले पर हिमालय तो आपने पढ़ा होगा, ठेले पर हिमालय निबंध संग्रह। सम्मान की बात करें तो इनको पद्मश्री से नवाजा गया, व्यास सम्मान भी मिला इनको, एवं साहित्य के और कई अन्य राष्ट्रीय पुरस्कारों पुरस्कारों से भी इनको नवाजा गया है। और निधन हो जाता है साहब उन्नीस सौ सत्तानवे में। 1926 में जन्म होता है, सत्तानवे में निधन हो जाता है। कुछ महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, लिखते हैं कि अपनी सहज प्रवृत्तियों को मारो मत, लेकिन उनके दास भी न बनो। जीवन के सहज प्रभाव में उन्हें आने दो, फलीभूत होने दो, पर यदि वे निरंकुशता से हावी होने लगे तो उन्हें भस्म कर देने <coughs> भस्म कर देने की तेजस्विता और आत्मनियंत्रण भी है जो रखो। यानी कि जो आपकी सहज प्रवृत्तियां हैं, मूल प्रवृत्तियां हैं, उनको मारो मत अगर आपके लिए हितकारी है तो, और उनके इतना भी उनको मारो मत, और लेकिन उनके दास भी मत बनो, गुलाम भी मत बनो अपने प्रवृत्ति की, यार ये आदत अब छूट नहीं रही।
गुनाहों का देवता और परिचय में देखें इनके तो गुनाहों का देवता उपन्यास से लोकप्रिय धर्मवीर भारती का आज़ादी के बाद के साहित्यकारों में विशिष्ट स्थान है। तो जो गुनाहों का देवता इनका उपन्यास है, इससे इनको विशिष्ट पहचान मिली है। उनकी कविताएं, कहानियाँ, उपन्यास, निबंध, गीति नाट्य और रिपोर्ताज ये हिंदी साहित्य की क्या है उपलब्धि है। यानी कि इनका जो साहित्य सृजन था उसका क्षेत्र व्यापकता हर विधा के अंदर इन्होंने रचा है। भारती जी के लेखन की एक खासियत यह भी है कि हर उम्र और हर वर्ग के पाठकों के बीच उनकी अलग-अलग रचनाएं लोकप्रिय है। ये नहीं कि एक विशेष वर्ग को लेकर इन्होंने रचा है। हर उम्र दराज, हर उम्र का जो वर्ग है वो <coughs> वो इनका पाठक है, उसी अनुसार इन्होंने रचा है। वे मूल रूप से व्यक्ति स्वातंत्र्य, मानवीय संकट एवं रोमानी चेतना के क्या है रचनाकार हैं। तमाम सामाजिकता एवं उत्तरदायित्वों के बावजूद भी उनकी रचनाओं में व्यक्ति की क्या है स्वतंत्रता ही है जो सर्वोपरि रही है। रचना के अंदर कुछ भी हो लेकिन एक प्रमुख बात रही है व्यक्ति की, व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात इनकी प्रमुख रही है। रोमानियत उनकी रचनाओं में संगीत की लय की तरह मौजूद है। उनका सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यास गुनाहों का देवता एक सरस और भावप्रवण प्रेम कथा है। तो ध्यान में रखिए, गुनाहों का देवता एक क्या है, प्रेम कथा है। दूसरे लोकप्रिय उपन्यास सूरज का सातवां घोड़ा पर हिंदी फिल्म भी बन चुकी है। तो सूरज का सातवां जो घोड़ा है इस पर क्या फिल्म भी बनी हुई है। इस उपन्यास में प्रेम को केंद्र में रखकर निम्न मध्य वर्ग की हताशा, उसका जो आर्थिक संघर्ष है वो, नैतिक पतन होता है, नैतिक जो विचलन होता है वो, और अनाचार को है जो चित्रित किया गया है साहब। इसके केंद्र बिंदु में ये ये चीज़ें हैं। स्वतंत्रता के बाद गिरते जीवन मूल्य, अनास्था, मोह भंग, विश्व विद्यों से विश्व जो युद्ध हुए उनसे उपजा हुआ डर, अमानवीयता की अभिव्यक्ति अंधा युग में है जो हुई है। अंधा युग गीति नाट्य या गीति साहित्य के श्रेष्ठ गीति नाट्य में है। अंधा युग क्या है, गीति नाट्य है, ध्यान में रखिएगा, इसकी विधा पूछी गई है एक दो बार। मानव मूल्य और साहित्य पुस्तक समाज सापेक्षता को साहित्य के अनिवार्य मूल्य के रूप में विवेचित है जो करती है साहब। इन विधाओं के अलावा भारती जी ने निबंध और रिपोर्ताज भी लिखे। उनके गद्य लेखन में सहजता और आत्मीयता है। बड़ी से बड़ी बात वो बातचीत की शैली में है जो कहते हैं, बनावटीपन नहीं दिखता, सहजता से अपनी बात है जो अभिव्यक्त कर देते हैं और सीधे पाठकों के मन को है जो क्या है छू लेते हैं साहब। एक लंबे समय तक हिंदी की साप्ताहिक पत्रिका धर्मयुग, फिलहाल इसका प्रकाशन बंद है, के संपादक रहते हुए हिंदी पत्रकारिता को सजा संवार कर गंभीर पत्रकारिता का एक मानक बनाया है। तो ये परीक्षा में पहले भी पूछा गया, धर्मवीर भारती साहब ये धर्मयुग पत्रिका के संपादक, जो साप्ताहिक पत्रिका है कौन? धर्मवीर भारती साहब। और इसकी पूछ लिए दैनिक है, एक त्रैमासिक है, एक वार्षिक है, तो किस प्रकार है? साप्ताहिक पत्रिका थी ये धर्मयुग, ठीक है। अब जो आज अध्याय हम पढ़ेंगे काले मेघा पानी दे, इसके संदर्भ में जान लेते हैं थोड़ा सा क्या है इस पाठ के अंदर। तो काले मेघा पानी दे ये क्या है? संस्मरण है। इसकी अगर विधा पूछ ली जाए तो क्या है? संस्मरण है काले मेघा पानी दे। तो प्रस्तुत संस्मरण काले मेघा पानी दे में लोक प्रचलित विश्वास और विज्ञान के द्वंद्व का सुंदर चित्रण है। एक तरफ तो आपको लोगों का जो विश्वास है वो देखने को मिलेगा, दूसरी तरफ विज्ञान भी देखने को मिलेगा। विज्ञान का अपना तर्क होता है चीज़ किसी चीज़ को लेकर, और विश्वास का अपना सामर्थ्य होता है। इसमें कौन कितना सार्थक है यह प्रश्न पढ़े लिखे समाज को उद्वेलित है जो करता रहता है। पढ़ा लिखा समाज सोचता है कि कोई विज्ञान का दृष्टिकोण लगाता है तो कोई विश्वास का दृष्टिकोण की ओर से देखता है चीज़ों को। इसी दुविधा को लेकर लेखक ने पानी के संदर्भ में प्रसंग रचा है। तो काले मेघा पानी दे, इसमें क्या पानी के संदर्भ में यह रचा गया संस्मरण है। आषाढ़ का पहला पखवारा बीत जाने के बाद भी खेती और बहुकाज प्रयोग के लिए पानी न हो तो जीवन चुनौतियों का घर है जो बन जाता है। यानी जिस समय पानी की आवश्यकता होती है, बारिश की आवश्यकता होती है, उस समय अगर वो नहीं होती तो सामान्य जन के समक्ष कई सारी चुनौतियां हैं जो आ जाती है। और उन चुनौतियों का निराकरण विज्ञान न कर पाए तो उत्सवधर्मी भारतीय समाज चुप नहीं बैठता है साहब। वह किसी जुगाड़ में लग जाता है, प्रपंच रचता है और हर कीमत पर जीवित रहने के लिए अशिक्षा और बेबसी के भीतर से उपाय और काट के जो खोज करता है। आपने गांव में पहले भी देखा होगा कि किसी साल बारिश नहीं होती है तय समय पर तो बहुत जगहों पर जागरण वगैरह दो दो तीन तीन तक लगातार लगे रहते हैं। <clears throat> तो मतलब ये एक विश्वास की बात है। लेखक ने अपने किशोर जीवन के संस्मरण में दिखलाया है कि अनावृष्टि दूर करने के लिए गांव के बच्चों की इंद्र सेना द्वारा सेना द्वार द्वार पानी मांगते चलती है। यह सवाल पहले भी पूछा गया, ध्यान में रखना। अनावृष्टि दूर करने के लिए गांव के बच्चों की कौन सी सेना द्वार द्वार पानी मांगने चलती है? तो कौन सी सेना? बच्चों की इंद्र सेना नाम से पुकारा है। क्या कौन सेना? इंद्र सेना, ध्यान में रखना। और लेखक का तर्कशील किशोर मन, लेखक का जो बचपन का संस्मरण है, लेखक का जो तर्कशील किशोर मन है वो भीषण सूखे में उसे पानी की निर्मम बर्बादी के रूप में है जो देखता है। <coughs> द्वार द्वार पानी मांगने चलती है, आगे हम अध्याय में देखेंगे। उसको ये लेखक क्या समझता है कि यार तर्क की कसौटी पर रखता है तो कि यार ये तो पानी की बर्बादी है, पहले से ही नहीं और फिर और बर्बाद हो रही है। इसे किशोर मन का वितर्क नहीं, वैज्ञानिक तर्क ही कहना चाहिए। और विज्ञान विषय की इतने दीर्घकाल तक पढ़ाई और विज्ञानोपलब्ध आविष्कारों से अपने जीवन को भौतिक सुख सुविधाओं से भरते रहने के बावजूद इस देश का जो जनमानस है, इसमें वैज्ञानिक दृष्टि का न जन्म पाना अफसोस अफसोसनाक भी कहा जा सकता है। पर जनता के सामूहिक चित्त में बैठे जो विश्वास है का क्या करें, जिनसे संचालित होने वाले कुछ लौकिक कर्मकांड संस्कृति की घटना के रूप में है जो हमें लगते हैं। यदि वे विश्वास प्रत्यक्षतः है जानलेवा या नस्ल, जाति, मजहब और लिंग के आधार पर किसी समुदाय के लिए अपमानजनक हो, तब तो उन्हें अंधविश्वास कहकर हम शीघ्रातिशीघ्र निराकरण निराकरण ही एकमात्र कर्तव्य है कि उनको बंद भी करें। पर यदि कुछ विश्वास विज्ञान सम्मत न होकर भी उक्त तरह से हानिकर न हो, किसी भी तरीके से हानिकारक नहीं हो, तो उनके साथ भी उसी प्रकार का बर्ताव क्या उचित है? दबाना बिल्कुल बल के आधार पर दबाना क्या ठीक रहेगा? ऐसा करने में क्या हमारे सांस्कृतिक मन के खाली खाली हो जाने का खतरा नहीं है? फिर हमारी संस्कृति जो विश्वास है, लोकमान्यता है, वो कहाँ टिकेंगे? विश्वास की की भी तो एक रचनात्मक भूमिका होती है साहब। आपातकाल में निराशा दूर करने या अधीरता को थामने अथवा विभक्त जन चेतना को जोड़ने के अर्थ में अब सवाल रह जाता है कि बारिश के लिए किए जाने वाले उक्त भोले प्रयत्न, बिल्कुल जो मासूम से बनकर जो प्रयास किए जा रहे हैं, किस कोटि के अंतर्गत आते हैं? लेखक ने कोई निर्णय नहीं दिया है, पर एक बात स्पष्ट होती है कि जीजी की संतुष्टि और अपने प्रति उनका सद्भाव बना बचाए रखने के लिए वो उन तमाम रीति रिवाजों को क्या ऊपरी तौर पर ये सही अपनाने को बचपन में है जो बाध्य बना रहता है। वो कुछ नहीं कर पाता, उसे लगता है ये बर्बादी है, फिर भी जीजी की संतुष्टि के लिए वो क्या सोचता है कि चलो ठीक है। इससे क्या संकेत लिया जा सकता है कि विज्ञान का सत्य बड़ा है या सहज प्रेम का रस, या फिर दोनों। चलिए साहब अध्याय को देखते हैं। अध्याय में क्या है? काले मेघा पानी दे, जहां से जो सवाल पंक्ति बन सकता है जिस पंक्ति से मैं बताता चलूंगा, आपको नोट करते चलिएगा। अभी तक भी आपने वीडियो लाइक शेयर नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। प्रारंभ होता है कि उन लोगों के दो नाम थे, इंद्रसेना या मेंढक मंडली, इंद्रसेना या मेंढक मंडली। अब देखिए ये पहली पंक्ति जरूर ध्यान में रखिएगा, कई बार परीक्षा मैंने पहले ही बताया किसी भी अध्याय की पहली पंक्ति और किस पंक्ति से अध्याय का समापन होता है, तो पहली पंक्ति और आखिरी पंक्ति कई बार परीक्षा में पूछी गई है। तो ये पंक्ति आ गई, उन लोगों के दो नाम थे, इंद्रसेना या मेंढक मंडली, किस अध्याय की पंक्ति ये या ये पंक्ति किस अध्याय से ली गई, तो ध्यान में रखना काले मेघा पानी दे।
तो पहला नाम तो इंद्रसेना था और दूसरा मेंढक मंडली, ये दो नाम थे <coughs> उस मंडली के, बिल्कुल एक दूसरे के विपरीत। जो लोग उन्हें नग्न स्वरूप शरीर की शरीर, उनकी उछल कूद, उनके शोर शराबे और उनके कारण गली में होने वाले कीचड़ कादों से चिढ़ते थे, वे उन्हें कहते थे मेंढक मंडली। अब जो बच्चों का ग्रुप था तो मेंढक मंडली कौन कहते थे? उनके नग्न स्वरूप, नंगा शरीर लेकर भागते थे बच्चे, उनकी उछल कूद, उनके शोर शराबे, उनके कारण गली में जो कीचड़ विचड़ हो जाता था, कादा हो जाता, इससे जो चिढ़ने वाले लोग थे वो तो कहते थे उन बच्चों को मेंढक मंडली। और उनकी अगवानी उनकी अगवानी गालियों से होती थी। मतलब आते ही जैसे बच्चे आते दिखते ना शोर करते हुए, वो लोग हैं जो चिढ़ने वाले गालियाँ निकालते थे, भागो यहाँ से, कहाँ से आगे कीचड़ करने वाले। वे होते थे दस बारह बरस से लेकर सोलह अठारह बरस के लड़के, सांवला नंगा बदन, सिर्फ एक जांघिया, मतलब चड्डी में ही घूमते थे या फिर कच्चा पहन लिया, जांघिया या कभी कभी सिर्फ लंगोटी में ही एक जगह इकट्ठे होते थे। पहला जयकारा लगता था, वो मेंढक मंडली क्या जयकारा लगाती थी? बोल गंगा मैया की जय। तो ये पूछा जा सकता है, बोल गंगा मैया की जय, ये किसका जयकारा था? मेंढक मंडली आ गया या फिर इंद्रसेना आ गया। जयकारा सुनते ही लोग सावधान हो जाते, स्त्रियां और लड़कियां छज्जे बारजे से झांकने लगती और ये विचित्र नंग धड़ंग टोली उछलती कूदती संवेद पुकार लगाती थी। एक साथ में पुकार लगाती थी क्या कि काले मेघा पानी दे, गगरी फूटी बेल पियासा, पानी दे गुड़धानी दे, काले मेघा पानी दे। पानी आने दो तुम तो ऊपर से उड़े लो यहाँ पर। तो उछलते कूदते एक दूसरे को धकियाते धक्के मारते ये लोग गली में किसी दो महले दो मंजिल के मकान के सामने रुक जाते, पानी दे मैया इंद्रसेना आइए, पानी दे मैया इंद्रसेना आइए। और जिन घरों में <clears throat> आखिर जेठ या शुरू आषाढ़ के उन दिन सूखे दिनों में पानी की कमी भी होती थी, जिन घरों के कुएं भी सूखे होते थे, उन घरों से भी सहेज कर रखे हुए पानी में से बाल्टी या घड़े भर भर कर इन बच्चों को, को सर से पैर तक जो तर कर दिया जाता था। सर से पैर तक तर करने से मतलब है इनके ऊपर पानी उड़ेल दिया जाता था, भिगो दिया जाता था। ये भीगे बदन मिट्टी में लोट लोट लगाते लोटते पोटते पानी फेंकने से पैदा हुए कीचड़ में लथपथ हो जाते थे। हाथ पांव बदन मुंह पेट सब पर गंदा कीचड़ मलकर फिर हाँक लगाते, फिर बोलते बोल गंगा मैया की जय। और फिर मंडली बांध कर उछलते कूदते अगले घर की ओर चल पड़ते, बादलों को टेरते काले मेघा पानी दे। वे सचमुच ऐसे दिन होते जब गली मोहल्ला गांव शहर हर जगह लोग गर्मी में भुन भुन कर त्राहिमाम कर रहे होते, मतलब गर्मी से परेशान हो रहे होते लोग। और वहीं ये बच्चे जेठ का दस तपा बीत कर आषाढ़ का पहला पखवाड़ा भी बीत चुका। दस तपा यानी दस दिन तक लगातार यूं कहें कि जो गर्मी का मौसम है वो दस तपा से मतलब हो जाएगा क्या, तपते दस दिन। <coughs> आषाढ़ का पहला पखवाड़ा भी बीत है जो चुका होता, पर क्षितिज पर कहीं बादल की रेख भी नहीं दिखती। जहाँ धरती और आसमान दूर तक देखें तो कहीं बादल की एक रेखा भी नहीं दिखाई पड़ती थी। कुएं सूखने लगते, नलों में एक तो बहुत कम पानी आता और आता भी तो आधी रात को भी मानो खोलता हुआ पानी हो। शहरों की तुलना में गांव में और भी हालात खराब होती थी। जहाँ जुताई होनी चाहिए वहाँ खेतों की मिट्टी सूखकर पत्थर हो जाती, फिर उसमें पपड़ी पड़कर ज़मीन फटने लगती। लू ऐसी लू ऐसी चलती थी कि चलते चलते आदमी आधे रास्ते में लू खाकर है जो गिर पड़े साहब। ढोर डंगर यानी जानवर प्यास के मारे मरने लगते, लेकिन बारिश का कहीं नाम और निशान नहीं। ऐसे में पूजा पाठ कथा विधान सब करके लोग जब हार जाते तब अंतिम उपाय के रूप में निकलती है इंद्र सेना। तो देखिए ये सवाल भी बन सकता है यहाँ पर कि बारिश के लिए जब लोग सारे उपाय थक हार कर <coughs> हार जाते, थक हार कर सारे उपाय करके फिर अंतिम उपाय के अंतिम उपाय के रूप में क्या किया जाता, तो अंतिम उपाय के रूप में बारिश के लिए निकलती थी कौन सी सेना, इंद्र सेना। ये सवाल पूछा जा सकता है। वर्षा के बादलों वर्षा के बादलों के स्वामी है इंद्र, और इंद्र की सेना टोली बांध कर जो कीचड़ में लथपथ है जो निकलते पुकारते हुए मेघों को पानी मांगते हुए प्यासे गलों और सूखे खेतों के लिए पानी की आशा पर जैसे सारा जीवन आकर है जो टिक गया हो। बस एक बात मेरे समझ में नहीं आती थी कि जब चारों ओर पानी की इतनी कमी है, लेखक तर्क दे रहा है कि जब चारों ओर पानी की इतनी कमी है तो लोग घर में इतनी कठिनाई से इकट्ठा करके, इतनी कठिनाई की इतनी मुश्किलों के बावजूद जो इकट्ठा करके पानी रखते हैं, इसको बाल्टी भर भर कर इन पर फेंकते क्यों हैं, इन पर फेंकते क्यों हैं साहब? कैसे निर्मम बर्बादी है ये पानी की। तो निर्मम बर्बादी किसके लिए आया? पानी के लिए। देखिए यहाँ पर ये चित्र में देख लीजिए, ऊपर से ये महिलाएं लड़कियां जो पानी उड़ेल रही है और ये बच्चे जो नंग धड़ंग, कोई गिरा हुआ है, कोई पड़ा हुआ है, और ये हाथों को ऊपर कर रखा है, लंगोटी बांध रखी है सबने लगभग। कितनी क्षति होती है इस तरह के अंधविश्वासों से, किस तरह के जो पानी वाले। कौन कहता है ये इसे इंद्र की सेना, लेकर कह रहे कौन कहता है इसे इंद्र की सेना। अगर इंद्र महाराज से ये पानी दिलवा सकते हैं तो खुद अपने लिए पानी क्यों नहीं मांग लेते? यही पानी दिलवा सकते हैं इंद्र से, इंद्र भगवान से, तो खुद अपने लिए पानी क्यों नहीं मांग लेते, क्यों गिरवाते हैं, क्यों मोहल्ले भर का पानी जो नष्ट करवाते घूमते हैं? नहीं, ये सब क्या है, पाखंड है, अंधविश्वास है। ऐसे ही अंधविश्वासों के कारण हम अंग्रेजों से पिछड़ गए हैं और गुलाम है जो बन गए, ये सोचता है साहब। मैं असल में था तो इन्हीं मेंढक मंडली वालों की उम्र का, लेके करा मैं था तो इनकी उम्र का, इन मेंढक मंडली इंद्र सेना की उम्र का ही लोग बच्चों का, पर कुछ तो बचपन के आर्य समाज संस्कार थे और एक कुमार सुधार सभा कायम हुई थी, उसका उपमंत्री बना दिया गया था मैं। सो समाज सुधार का जोश कुछ ज़्यादा ही था मेरे में, तो मैं इनके अंदर शामिल नहीं हुआ। अंधविश्वासों के खिलाफ तो तर्कस में तीर रखकर घूमता रहता था कि कोई भी अंधविश्वास दिखे कि ज्ञान पेलता पेलने लग जाता था मैं। अगर मगर मुश्किल ये थी कि मुझे अपने बचपन में जिससे सबसे ज़्यादा प्यार मिला वे थी क्या, इनकी जीजी। यूँ मेरे रिश्ते में कोई नहीं थी, उम्र में मेरी माँ से भी बड़ी थी, पर अपने लड़के बहू सबको छोड़कर उनके प्राण मुझी में है जो बसते थे, यानी कि मुझे अतिशय वो प्रेम है जो करती थी। और वे थी उन तमाम रीति रिवाजों, तीज त्योहारों, पूजा अनुष्ठानों की खान जिन्हें कुमार सुधार सभा का ये उपमंत्री अंधविश्वास कहता था। तो जीजी इन सब चीज़ों को मानती थी, लेकिन इनका इनसे बड़ा स्नेह था तो ये प्रतिरोध भी नहीं कर सके और उन्हें जड़ से उखाड़ फेंकना चाहता था। पर मुश्किल ये थी कि उनका कोई पूजा विधान, कोई त्यौहार अनुष्ठान मेरे बिना पूरा नहीं होता था, मैं मुझे उसमें शामिल करती थी वो। दिवाली है तो गोबर और कौड़ियों से गोवर्धन और सतिया बनाने में लगा हूँ मैं। जन्माष्टमी है तो रोज़ आठ दिन की झांकी तक को सजाने और पंजरी बांटने में लगा हुआ हूँ मैं। हर छठ है तो फिर छोटी रंगीन कुल्लइयों में पूजा भर रहा भूजा भर रहा हूँ मैं। किसी में भुना चुना भुना चना, किसी में भुनी मटर, किसी में भुने अरवा चावल। अरवा चावल से मतलब है ऐसा चावल जिसे धान को बिना उबाले निकाला गया हो, <coughs> ठीक है। किसी में भुना गेहूं, जी जी ये सब मेरे हाथों से कराती ताकि उनका पुण्य है जो मुझे मिले, केवल मुझे। वो भी मुझे इसलिए करवाती कि इसका पुण्य है जो मुझे मिले। लेकिन इस बार मैंने साफ इनकार कर दिया जीजी को, नहीं फेंकना है मुझे बाल्टी भर भर कर पानी इस गंदी मेंढक मंडली पर। जब जीजी बाल्टी भरकर पानी ले गई और बूढ़े पांव डगमगा रहे थे, जीजी के हाथ कांप रहे थे, तब मैं भी अलग मुंह फुलाए खड़ा रहा। शाम को उन्होंने लड्डू मटरी खाने के लिए दिए तो मैंने उन्हें हाथ से अलग खिसका दिया कि मुझे नहीं चाहिए। मुंह फेर कर बैठ गया, जीजी से बोला भी नहीं। पहले वे भी तमतमाई, वो भी गुस्सा हुई मेरे पे, लेकिन ज़्यादा देर तक उनके उनसे जो गुस्सा नहीं रहा गया। पास आकर मेरा सर अपनी गोद में लेकर बोली, देख भैया रूठ मत। तो देख, ये यहाँ पर ये ज़रूर ध्यान में रखना, देख भैया रूठ मत, ये कथन किसका है? जीजी का। मेरी बात सुन, यह सब अंधविश्वास नहीं है, हम इन्हें पानी नहीं देंगे तो इंद्र भगवान हमें पानी कैसे देंगे? मैं कुछ नहीं बोला। फिर जीजी बोली, तू इसे पानी की बर्बादी समझता है, पर यह बर्बादी नहीं है भैया, यह पानी का अर्घ्य चढ़ाते हैं। क्या है अर्घ्य? यानी जल चढ़ाना। और जो चीज़ मनुष्य पाना चाहता है उसे पहले देगा नहीं तो पाएगा कैसे साहब? जो मनुष्य पाना चाहता है उसे पहले देगा नहीं तो पाएगा कैसे? इसीलिए ऋषि मुनियों ने दान को सबसे ऊंचा स्थान दिया है। तो इस अध्याय के अनुसार ऋषि मुनियों ने किसको <coughs> सबसे ऊंचा स्थान दिया? दान को। तो ये आ, सवाल भी आप ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पर ये जो लेखक है वो बोलता है कि ऋषि मुनियों को तुम काहे को बदनाम करती हो जीजी? क्या उन्होंने कहा था कि जब आदमी बूंद बूंद पानी को तरसे तब पानी कीचड़ में बहाओ? कि उन्होंने तो ऐसा कहा नहीं था, या फिर तुम्हें कह के गए थे वो? कुछ देर तक तो चुप रही जीजी, फिर मठरी मेरे मुंह में डालते हुई बोली, मठरी मेरे मुंह में डालते हुए बोली, देख बिना त्याग के दान नहीं होता। अगर तेरे पास लाखों करोड़ों रुपए हैं और उसमें से तू दो चार रुपए किसी को दे दे तो ये क्या त्याग हुआ? त्याग तो वह होता है कि जो चीज़ तेरे पास भी कम है, जिसकी तुझको भी तुझे ज़्यादा ज़रूरत भी है और अपनी ज़रूरत पीछे रख कर दूसरे के कल्याण के लिए उसे दे दे तो त्याग तो वो होता है साहब। दान तो वह होता है उसी का फल मिलता है, फल वह फल वल कुछ नहीं मिलता, सब ढकोसला है। ये थोड़ा ज़्यादा ज्ञानी है कि ये बोलता है कि फल वल कुछ नहीं मिलता, सब ढकोसला है। मैंने कहा तो, पर कहीं मेरे तर्कों का किला है जो फस्त होने पस्त होने लगा था, मगर मैं भी जिद पर है जो <coughs> अड़ा था। फिर जीजी बोलती है, क्या देख तू तो अभी से पढ़ लिख गया है, मैंने तो गांव के मदरसे का भी मुंह नहीं देखा, पर एक बात देखिए कि अगर तीस चालीस मन गेहूं उगाना है तो किसान पाँच छः सेर अच्छा गेहूं अपने पास से लेकर ज़मीन में क्यारियां बनाकर फेंक देता है, उसे बुआई कहते हैं। ये तर्क दे रहे बुआई कहते हैं। ये जो सूखे हम अपने घर का पानी इन पर फेंकते हैं वह भी एक तरीके से बुआई है। जब पानी गली में बोएंगे तो सारे शहर, कस्बा, गांव पानी वाले बादलों की फसल है जो आ जाएगी। हम बीज बनाकर पानी देते हैं, फिर काले मेघा से पानी मांगते हैं। सब ऋषि मुनि कह गए हैं कि पहले खुद तो पहले खुद दो, तब देवता तुम्हें चौगुना आठ गुना है जो करके लौटाएंगे। भैया ये तो हर आदमी का आचरण है जिससे सबका आचरण है जो बनता है। यथा राजा तथा प्रजा। सिर्फ यही सच नहीं है, सच ये भी है कि यथा प्रजा तथा राजा। यही तो गांधी जी महाराज कहते हैं कि जीजी का एक लड़का राष्ट्रीय आंदोलन में पुलिस की लाठी खा चुका था, तब से जीजी गांधी महाराज की बात है जो अक्सर करने लगी थी। गांधी महाराज कौन? अपने महात्मा गांधी की बात है। इन बातों को आज पचास से ज़्यादा साल हो गए हैं, ज्यों कि त्यों मन पर दर्ज है, अंकित है। कभी कभी कैसे कैसे संदर्भों में ये बातें मन को कचोटती जाती है। हम आज देश के लिए करते क्या हैं? मांगे हर क्षेत्र में बड़ी बड़ी है, पर त्याग का कहीं नामो निशान नहीं है। त्याग का कहीं नामो निशान नहीं है। अपना स्वार्थ आज एकमात्र लक्ष्य रह गया है। हम चटकारे लेकर इसके या उसके भ्रष्टाचार की बातें करते हैं, पर क्या कभी हमने जांचा है कि अपने स्तर पर अपने दायरे में हम उसी भ्रष्टाचार के अंग तो नहीं बन रहे हैं कहीं? काले मेघा दल के दल उमड़ते हैं, पानी झमाझम बरसता है, पर गगरी फूटी की फूटी रह जाती है, बेल प्यासे के प्यासे रह जाते हैं। आखिर कब तक बदलेगी यह स्थिति? तो ये था अपना अध्याय। कैसा क्या लगा आपको कमेंट करके बताना है, लाइक शेयर कर देना है। शब्दार्थ देख लीजिए। गुड़धानी गुड़ और चने से बना एक प्रकार का लड्डू, टेरते यानी पुकारते, दस तपा यानी तपते, दस दिन, पखवाड़ा यानी पंद्रह दिन की अवधि, ढोर डंगर यानी पशु, सतिया यानी स्वास्तिक चिन्ह, अर्घ यानी जल चढ़ाना, अरवा चावल ऐसा चावल जिसे धान को बिना उबाले निकाला गया हो, हर छठ जन्माष्टमी के दो दिन पूर्व मनाया जाने वाला, पूर्वी उत्तर प्रदेश से संबंधित, भुजा यानी भुना हुआ अन्न, किला पस्त यानी हार जाना। तो यह था अध्याय।
लाइक शेयर नहीं किया तो कर दो, आप ज़रूर शेयर किया करो यार, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जुड़ा करो, बताया करो कि ग्रेड फर्स्ट और सेकंड का या निःशुल्क रूप से पाठ्यक्रम करवाया जा रहा है। और पहली बार देख रहे हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, कोने में जो लाल कलर वाला बटन है उसको सब्सक्राइब करो, फिर घंटी आएगी उस पर क्लिक करो, फिर ऑल लिखा हुआ आएगा ऊपर, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करो ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मोटिवेशनल वीडियो देखने के लिए मेरा एक दूसरा यूट्यूब चैनल है आदि की आवाज़ नाम से, तो पढ़ाई से संबंधित बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो वहाँ पर डाले गए हैं, देखें, अपने आप को मोटिवेट रखें। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।